जैश्री क्रिश्न रादे रादे जैश्री राम जैहनुमान आज हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टन टॉपिक के ओपर जो भी कोई नवा आया मेरे इस चैनल पर तो मैं आप से हाथ जोड़ करके भिर्द्धी करता हूं काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल लाल बटन देखे अगर वैदिक एस्टोलजी के ओपर जाते हैं तो वहाँ पर हजारों एस्टोलजर हैं हमारे देश में जो बोल रहे हैं कि कुंडली बहुत अच्छी है पर कुंडली आपकी अच्छी तब भी नहीं निकलती वो कहते हैं कि यह उचका है इस सारे ग्रह उचके हैं उस सब रहे हैं पर सब्सक्राइब नहीं कर रहा थह सैवंटी परसेंट जो है देख रहे है 30 तो मैं सब सब बात को अरहिए च्छलिक हो precisamente की कि आप जुरुरर करें चैनल तो चलिए बोड बे समझते हैं इस बात को तो गाई जैसे आप यह देख रहे हो यह आण transitioninge है लाड है वीनस और वीनस जोंसा है नाइन हास में मंगल के साथ केटु के साथ बैठा यह इनका लगन चार्ट है तो लगन चार्ट को अगर हम लोग देखें तो बहुत अच्छा चार्ट नजर आता है जुपिटर करक राशी में शणी अपनी रची में बैठा है तेरा डिगरी का बहुत अच्छा होता है जुपिटर बारा क्टी ineš मानते हैं रनु राहू धनु राशी में है तो भाई सारी कुंडली बहुत जबर्दर्दस्त हैं ये कुंडली ये 2021 से विचारी स्ट्रिगल कर रही है income career government job इन सब चीज़ों के लिए पर इनको वो चीज नहीं मिल रही अब हजारों astrologers के पास गई उन्होंने का भाई कुंडली तो बहुत अच्छी है D1, D2, D3 चार्ट सारा कुछ देख लिया नमवश चार्ट देख लिया सारा कुछ अच्छा है परंतू यह देख लिए न आप लगणचार जोंसा आफ देख रहे हो यह लगणचार जोंसा है अपनी तरफ से बहुत अच्छी चीजे बता रहे है परंतू ऐसा हो नहीं रहे है अब इनकी दशा किसी चल रही है शुक्र की दशा चल रही है शुक्र के अंदर इनकी चल रही है शनी की दशा अगर आप देख सकते हो यहाँ पे तो शुक्र और शनी की चल रही है और शुक्र जोंसा है इनका 2011 से चल रहा है ज्यादा पीछे जाने की जुरूत नहीं है 2011 से जो चल रहा है इनका शुक्र उसके बाद सारे प्लैनेट्स नि कम पाने के लिए देखिए अगर आप यहां पे ध्यान से देखिए तो इनके सारे प्लैनेट्स सही हैं तो यह मेरे पास आई यह कोश्चन जानने के लिए इनको लगा कि यार यह इनको यह लगा कि अकाशदीब सार मेरी हेल्प कर सकते हैं और वो भी बहुत जादा बिल्कुल ठीक माना उन्होंने अगर हम नीचे आ जाते हैं इनकी जो नाड़ी की mathematical calculation है वहाँ पे आईए अब इनके सारे planets देखिए के तू, Venus, Sun, Moon, Mars, राहू, Jupiter, Saturn and Mercury सब के अंदर 6, 8, 12, 5, 8, 12 जो मैं शुरू से बोलता हूँ यह देखिए, यह 6 है, 8 है और 12 है, यह तीनों houses जोंसे होते हैं, करियर के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं तो यह करियर और यह सबसे ज़्यादा hindrance पैदा करते हैं, तो वो हम लोगों को यहाँ पे सामने नजर आता है नाड़ी की mathematical calculation में, KP system थोड़ा सा अलग होता है, नाड़ी की mathematical calculation अलग होती है इनकी जो calculation होती है, वो इस software में आपको बहुत साथा clear नजर आएगी, 6, 8, 12 अलग से है अब यह सारे जोंसे हैं, हम लोग इस चीज के अंदर देख सकते हैं, यह सारी चीज़ें आप देख सकते हो, देखिए इसके अंदर abortion, aggression, bail, career, income, childbirth, यह सारी चीज़ें आप देख सकते हो, education अगर मैं education दबाऊंगा तो सारे जो है ना numberings change हो जाएंगी, वो यह houses है तो भाई ध्यान से देखिए, यह सारे houses इनके education के हैं, तो इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा concentration break होता है तो यह बहुत ज़्यादा concentration focus ज़्यादा break होता है, इन्होंने बोला भी है अच्छा, इनके बोलने से पहले मैंने सारी कहानी सुना दी थी इनको, मेरे को इनको बताने की जुरुवत ही नहीं पड़ी तो मैं यही आप लोगों को प्रार्थना करता हूँ कि किसी भी एस्ट्रोजर के पास जाएं अगर आप तो बताने की जुरुवत नहीं है कि आपको क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है अगर समझदार है तो वो खुद ही ढूंड लेगा आपकी प्राब्लम अब जैसे इनकी कॉंसेंट्रेशन की बहुत जादा प्राब्लम है ठीक है कि नहीं, अगर हम लव को तो अभी मैं इनसे बात नहीं करता हूँ चलो मैरिज के ओपर चलते हैं, तो मैरिज के अंदर भी बहुत दिक्कत है देखे, टू, सेवन, इलेवन आर था मेन हाउसेज मैरिज के लिए टू, सेवन, इलेवन जो होता है यह टू हो गया, यह सेवन हो गया, यह लेवन हो गया इनका जो बारमा घर है 1, 6, 10 मैरिज गो अपोस करता है और वो यहां पे नजर आ रहा है mathematical calculation में, हर planet में केतू यह पूरा का पूरा केतू है यह पूरा पूरा केतू है, यह तीन लाइन्स है ये केतू है ये प्लैनेट है ये नक्षत्र है ये सब लॉड है तो ये तीन चीजें होती है नाड़ी कैलकुलेशन में जो हम ये नरायन कप से से इसकी कैलकुलेशन करते हैं भवचली चार्ट से ये आपको नहीं समझ में आएगा पर जिनको समझ में आता है उनको बात समझ मे आजाएगी कि मेरी problem है कुंडली में तो marriage भी दिखा रहा है अब यहाँ पर उपर देखे सूर्य तो मेश राजी में नीच उचका है मरकरी भी वहाँ पे बैठा हुआ है तो भाई ऐसे तो planets आपको समझ नहीं आएंगे तो मैं यह कहता हूं कि अगर knowledge लेनी है तो हर type की लीजिए अब वैदिक में तो समझ में नहीं आ रहा है नाड़ी में साफ समझ में आ रहा है marriage क्यों नहीं हो रही है तो हर planet में तो one six ten है fixation की problem है अब कई लोग इसमें question पूते है मेरी love marriage है या arrange marriage है अगर आपका love चल रहा है तो भाई arrange नहीं हो पाएगी और अगर आप arrange ढूंड रहे हो तो arrange fix नहीं हो पाएगी उसका reason है कि हर planet में one six ten है जो की oppose करता है marriage को अब इसी तरीके से career है career के वैसे main question तो इनका career ही था पर मैंने इनको marriage का भी बता दिया हाला कि लड़का देख रही थी यह अब government job की त्यारी कर रही है 2021 से यह अब यहाँ पे आप आ जाईए 21 में जुपिटर चल रहा है जुपिटर जोन सा है इनका यह देखिए six ten two seven eleven नहीं है और भी बहुत सारे houses है government job के लिए यहाँ पे जो की मौझूद है पर उसके अंदर gain नहीं आ रहा है 11th house is the main planet which gives gain to six and eleven are the main houses which gives competition exams में भी clear कर जाता है इसा बच्चा six और two भी है six भी है ठीका कि नहीं ten भी है तीनों houses है मौझूद government के पर 11 नहीं है gain नहीं है तो इसके अंदर तो जुपिटर बहुत अच्छा बता रहा है जुपिटर करक राशी में अब जितने भी planets पंडिद एस्टलो जाना वो यहीं बोलेंगे जुपिटर आएगा आपका selection हो जाएगा पर नहीं हुआ सूर्य आके चला गया जुपिटर आके चला गया सनी चल रहा है अभी इनकी राशी में शनी अभी चल रहा है इनकी life के अंदर 2024 से 2027 है में से चल रहा है पर इनकी कोई selection नहीं हो पा रही है अब हजारों लोगों यह वीडियो देखके बोलेंगे नहीं सर यह reason है वो reason है अरे मेरे भाई reason चाहे कुछ भी है जो मैंने उनको बोला life तो मेरे से ही match कर रही है आप लोग आप जो मर्जी guess work कर लो देखने के बाद वीडियो आप जो मर्जी बोल लो पहले आप अगर जब client आता तब बोला करो ना उनको तब बात माने भी आपकी कि भाई इस वज़े स तो आप न पहले अपनी knowledge बढ़ाईए किसी के भी channel पर कुछ भी बोलने से पहले अपनी knowledge को increase करिए तो आपकी रोजी रोटी अच्छी चलेगी दूसरे के अंदर टांग अड़ाने से आपकी रोजी रोटी का कोई लेना देना नहीं चलेगा आपकी रोजी रोटी नहीं चल है सूरे जोनसा है बहुत अच्छा है ठीका की नहीं सेवन्त का लॉड मंगल है और मंगल जोनसा है नौवे घर में है वीनस और केत्टू के साथ है तो इतना ज़्यादा भी खराब नहीं है कि हम लोग कह दें कि marriage जोनसी है इनकी खराब जाएगी तो मेरे भाई आपको I hope आ इंकम है कितना पैसा कमा होगे वो तक मैं बता देता हूं पर्मनेंट सेटलमेंट हैल्थ इशूस जो भी है वो सारी चीज़े बताएंगे अब जैसे हैल्थ है मैं यहाँ पर देखता हूं है को देख लेते हैं यहाँ पर इनकी अब जैसे हैल्थ है हैल्थ के अंदर यह चीज़ आपको नहीं समझ में आएगी क्या हाउसेज है पर हैल्थ में mental stress, overthinking, negative thoughts, accidents भी आ रहे हैं कहीं न कहीं गिरती पड़ती रहती हैं यह और बहुत ज़्यादा सोचती हैं बहुत ज़्यादा depression में चली जाती हैं तो यह भी medicine ल माउथ food habits भी ठीक नहीं आती हैं थोड़ा सा खराब होती हैं खाना नहीं खाती ढंग से और weight जुन सा है कम होता जा रहा है तो मैं आपको यहीं बोलूगा कि नाड़ी की mathematical calculations से अपना गरना करवाईए और एक बारी मेरे पास आईए आपको खुद समझ में आ जाएगा और live sections मेरे चेक करा करें उसके अंदर आपको मज़ा आ जाएगा जब मैं किसी से भी कुंडली detail में नहीं लेता हूं मतलब कुंडली का detail तो लेता हूं birth detail लेता हूं questions नहीं लेता तो मेरा live sessions भी देखिए subscribe करोगे तभी तो live का समझ में आएगा कि मैं live पे हूँ notification तभी मिलेगा न नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिलेगा तो उमीद करता हूं आपको आज का वीडियो अच्छा लगावा ज्यादे ज्यादा शेयर करें मैं आपसे बिंती कर सकता हूं बाकि आपकी इच्छा है जैसे आपको ठीक लगता है वैसे करिए चैनल को बढ़ाना है ग्रोथ करव रधे रधे जैश्री कृष्णा